नमस्कार, आप न्यूज़ नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ सुनैना सिंह। इंटरनेशनल लेवल पर भारत विश्व गुरु बन चुका है। पिछले कुछ वक्त में भारत ने अपनी विदेश नीति से उन देशों को भी अपना दोस्त बना लिया है जो कभी पहले भारत के धुर विरोधी हुआ करते थे या फिर जो भारत से दूर हो गए थे। अब तो भारत का पड़ोसी चीन भी भारत का लोहा मानने लगा है। भारत की बढ़ती आर्थिक और रणनीतिक ताकत के बारे में चीन के सरकारी अखबार global times ने PM modi की तारीफ की है। global times के एक आर्टिकल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत की आर्थिक और विदेश नीति में सकारात्मक बदलाव की तारीफ की गई है। xi jinping सरकार के मुखपत्र के मुताबिक भारत अब रणनीतिक रूप से ज्यादा विश्वास से भरा हुआ है और अपने भारत नैरेटिव के विकास के लिए ज्यादा सक्रियता से काम कर रहा है। global times ने लिखा है कि pm modi के नेतृत्व में भारत तेजी से विकास कर रहा है। भारत की आर्थिक, सामाजिक और विदेश नीति कमाल की है। अब भारत भारत नैरेटिव बनाने में एक्टिव हो गया है। भारत भारत नैरेटिव को डेवलप करने में ज्यादा एक्टिव है। global times में लिखा आर्टिकल चीन के शंघाई स्थित फुदान यूनिवर्सिटी के साउथ एशियन स्टडी के निर्देशक झांग जियादोंग ने लिखा है। इस आर्टिकल में जियादोंग ने भारत के मजबूत आर्थिक विकास, शहरी शासन में बेहतरी और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों, खासकर चीन के साथ दृष्टिकोण में बदलाव के बारे में लिखा है। झांग ने भारत और चीन के संबंधों का उदाहरण देते हुए कहा कि जब चीन और भारत के बीच व्यापार असंतुलन के मुद्दे पर चर्चा होती थी तो भारतीय प्रतिनिधियों का फोकस पहले असंतुलन दूर करने के लिए चीन द्वारा उठाए गए कदमों पर होता था, लेकिन अब भारतीय प्रतिनिधि भारत की निर्यात क्षमता को बढ़ाने पर फोकस करते हैं। तेज आर्थिक विकास और सामाजिक विकास के चलते अब भारत पहले से ज्यादा रणनीतिक रूप से विश्वास से भरा हुआ है। भारत के बदलते स्वरूप और मोदी सरकार की विदेश नीति से भारत लगातार विकास कर रहा है। इसके साथ ही भारत का फोकस भारतीय लोकतंत्र पर ज्यादा है। भारत अब औपनिवेशिक दौर की छाया से दूर हो रहा है। भारत विश्व गुरु की तरह काम कर रहा है। भारत आज कई देशों के साथ अपने संबंध बैलेंस करके चल रहा है। अमेरिका, जापान और रूस के साथ अपने संबंध मजबूत कर रहा है। भारत रूस यूक्रेन युद्ध पर भी बेहतर रणनीति दर्शा रहा है। लोकतंत्र की इंडियन स्पेशलिटी को उजागर कर रहा है। भारत आज ध्रुवीय दुनिया में एक मजबूत पक्ष बनकर उभर रहा है। चीन के global times के इस आर्टिकल के लास्ट में लिखा है, ऐसा लगता है कि आज भारत पूरी तरह से बदल चुका है। मजबूत भारत आज एक नया भू राजनीतिक फैक्टर बन गया है और कई देश इसके साथ अपने संबंध मजबूत करना चाहते हैं। चीन ने भारत की कूटनीति, राजनीति और आर्थिक नीति के बारे में जो लिखा है उससे ये पता चलता है कि जो चीन कभी इंटरनेशनल लेवल पर भारत पर हमेशा हावी होने की कोशिश करता था, वो आज बैकफुट पर आ गया है।
आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। खबर अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। नमस्कार।